Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बायोलॉजी का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 11th standard के लिए बायोलॉजी सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number 11 study of animal type, जिसमें हमें Cockroach के बारे में स्टडी करना है दोस्तों। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 4 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि इसके पहले का जो लेक्चर था उसमें हमने डिस्कस किया था Cockroach के डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में कि किस प्रकार Cockroach के अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, उसके वेरियस पार्ट्स जो थे ईच एंड एवरी पार्ट्स हमने एक्सप्लेन किए थे। तो आज उसी को आगे बढ़ाते हुए दोस्तों हम लोग को एक टॉपिक पढ़ना है जिसका नाम है circulatory system in case of cockroach. ठीक है ना, Cockroach में किस प्रकार ब्लड सर्कुलेशन होता है या फिर ब्लड वास्कुलर सिस्टम जिसको हम लोग बोलते हैं वो कैसे होता है, क्या क्या पार्ट्स होते हैं, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो Cockroach बेसिकली अगर बात किया जाए, it has a very open type of circulatory system that consist of a colourless blood. यानी कि अगर बात करें ह्यूमन बींग से कंपेयर किया जाए तो ह्यूमन बींग्स का क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, क्योंकि हमारे में नर्व्स प्रेजेंट होते हैं, नर्वस सिस्टम प्रेजेंट है। लेकिन Cockroach में ऐसा नर्व्स वगैरह कुछ भी नहीं होता है, उनकी बॉडी के अंदर कैविटी होती है और कैविटी के अंदर डायरेक्टली ब्लड भरा हुआ रहता है, एंड इसीलिए इसको open type of circulatory system कहा जाता है। और इसके अंदर जो ब्लड होता है वो जनरली क्या होता है, कलरलेस ब्लड होता है। आपने देखा भी होगा कहीं Cockroach वगैरह बचपन में हम लोग मस्ती करते हैं तो Cockroach को आपने मारा भी होगा, but it is not actually good, नहीं मारना चाहिए, it is against the like, but बचपन में हम बचपन में शैतानी तो किए होंगे ऑब्वियसली, मैंने भी कहीं ना कहीं किया ही है, आप लोग में से बहुत सारे किए होंगे। तो आपने ब्लड जरूर से देखा होगा जो कि एक चिपचिपा एक वाइटिश कलर का फ्लूइड जैसा चीज़ बाहर आता है। ठीक है, तो यहाँ पे एक फ़र्क होता है कि ह्यूमन बींग्स का ब्लड जो होता है वो रेड कलर का होता है, वैसे ही Cockroach की अगर बात करें तो इसका जो ब्लड का कलर जो होता है वो क्या होता है, कलरलेस होता है, यानी कि लगभग वाइटिश कलर का होता है, वो आपको ट्रांसपेरेंट जैसा दिखाई देता है, स्टिकी, जिसको हेमोलिम्फ के नाम से जाना जाता है। ठीक है, साथ ही में डोर्सल ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं और हेमोसील्स प्रेजेंट होते हैं। तो क्या होता है ये सभी चीज़ डिस्कस करेंगे बारी बारी से। तो सबसे पहले अगर बात करें हेमोलिम्फ, तो हेमोलिम्फ क्या है? Haemolymph of cockroach is without any pigment, hence it is colourless. यानी कि जो हेमोलिम्फ होता है, जिसको हम लोग इन शॉर्ट बोलेंगे Cockroach का ब्लड, हेमोलिम्फ को क्या बोलते हैं दोस्तों, समझ लो Cockroach का ब्लड बोलते हैं। तो ये क्या होता है कि कोई भी पिगमेंट इसमें प्रेजेंट नहीं होता है। जनरली ह्यूमन बींग्स के अंदर आरबीसी प्रेजेंट होता है, red blood corpuscles pigment present होते हैं ना, दैट्स वाई हमारा जो खून का कलर होता है वो रेड होता है। लेकिन इसमें क्या होता है, कोई भी पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होता है, दैट्स वाई ये जो कॉकरोचेस के जो हेमोलिम्फ होते हैं यानी ब्लड जो होते हैं वो क्या होते हैं, कलरलेस होते हैं। Okay, and it consist of plasma and 7 types of blood cells haemocytes. ठीक है, यानी कि एक तरीके से अगर मैं बात करूं यहाँ पे Cockroach के अंदर प्लाज्मा तो प्रेजेंट होता है, जैसे ह्यूमन बीइंग में भी प्लाज्मा प्रेजेंट होता है जो आपके ब्लड को थिक बनाता है, सेम उसी प्रकार Cockroach में भी प्लाज्मा प्रेजेंट है। एंड साथ ही साथ ही में इसमें क्या प्रेजेंट है, 7 प्रकार के ब्लड सेल्स प्रेजेंट है। बेसिकली ह्यूमन बींग्स में एक ही होते हैं ना, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और भी होते हैं बहुत सारे, ठीक है ना। वैसे यहाँ पे seven types of blood cells present है जिसको हेमोसीड्स के नाम से जाना जाता है। और जनरली ये क्या होते हैं, it is very rich in nutrients, मतलब इसके अंदर न्यूट्रिएंट्स बहुत सारे होते हैं एंड साथ ही में नाइट्रोजनस वेस्ट जैसे कि यूरिक एसिड वगैरह भी इसमें प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। वैसे अगर बात करें हेमोसील की, तो हेमोसील इज नथिंग बट, अगर मैं बात करूँ कि जो बॉडी कैविटी होती है Cockroach की, जिसको सीलम के नाम से भी जाना जाता है, बॉडी कैविटी सीलम Cockroach का, वो जनरली डिवाइड होता है तीन साइनस में, यानी कि तीन हिस्सों में डिवाइड हुआ है यहाँ पे। और तीन हिस्सों में डिवाइड होता है किस वजह से, दो डायफ्रागम हो जाए होने के वजह से। एक डॉर्सल साइड होता है यानी कि ऊपर की तरफ, और एक वेंट्रल साइड यानी कि आगे की तरफ, नीचे की तरफ, इन शॉर्ट हम लोग बोल सकते हैं। तो जो डॉर्सल और वेंट्रल डायफ्रागम है वो काफ़ी ज़्यादा थिन होते हैं, फाइब्रोमस्कुलर होते हैं, यानी कि बहुत ही पतले फाइबर जैसे फाइबर के मस्कुलर सिस्टम में है ये, लेकिन एकदम थिन होते हैं, ठीक है। And it remains attach to the terga. Terga क्या होता है मैं डायग्राम में आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। एक ऑर्गन है यहाँ पे Cockroach का, तो it remains attach to the terga along the lateral side at intermediate point, यानी कि एकदम नीचे की तरफ यहाँ पे इंटरमीडिएट पॉइंट जो होते हैं वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। और जो डॉर्सल ऊपर की तरफ का, पीछे की तरफ का आप बोल सकते हो जो डायफ्रागम होता है, उसके पास बारह जोड़ी प्रेजेंट होते हैं, ट्वेल्व पेयर्स प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से दो थोरेसिक होते हैं और दस एब्डोमिनल प्रेजेंट होते हैं, और एक एलरी मसल्स बोलते हैं उसके जैसा यहाँ पे प्रेजेंट होता है। एलरी मसल्स क्या होता है? Alary muscles are nothing but triangular shape में होता है, पॉइंटेड एंड रहता है उनका, ठीक है, and they attach to terga at lateral side, ठीक है ना, लैटरल साइड की तरफ टर्गा में प्रेजेंट होते हैं। और कहाँ पे आते हैं? हार्ट और डॉर्सल डायफ्रागम के बीच में आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे डायग्राम से भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। This part is called as the anterior aorta, this is alary muscles. ये ट्रायंगुलर शेप में दिख रहा है आपको ये वाला पार्ट, ठीक है ना। डायग्राम थोड़ा सा क्लियर नहीं है, ठीक है, तो पर लेकिन आप देखोगे फिर भी आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पे, that is this part triangular shape जो मैं बात कर रहा था आपको यहाँ पे, ठीक है ना, एलरी मसल्स। तो यहाँ पे ट्रायंगुलर शेप और इसका पॉइंटेड एंड है, ऊपर की तरफ पॉइंटेड है। वैसे पूरा का पूरा ऐसे कितने प्रेजेंट है, बारह जोड़ी में ये प्रेजेंट है, ठीक है ना, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve ऐसा प्रेजेंट है। और यहाँ पे हार्ट्स के चैम्बर भी प्रेजेंट है, चैम्बर ऑफ हार्ट्स भी प्रेजेंट है। तो वही यहाँ पे बताने की हम कोशिश करेंगे आपको। दैट इज वेंट्रल डायफ्रागम जो होता है ऊपर की तरफ का, नीचे की तरफ का, सॉरी वेंट्रल मतलब आगे की तरफ या फिर नीचे की तरफ बोल सकते हो आप, तो वो क्या होता है, फ्लैट होता है, चपटा होता है, यानी कि नीचे से वो लोग क्या होते हैं, चपटे होते हैं एकदम। और it present just above the ventral nerve cord, ठीक है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड रहता है उसके जस्ट उसका जो डायफ्रागम होता है वो काफी प्रेजेंट होता है। Cockroach की सीलम की बात करें, यानी कि जो कैविटी होती है उनकी, it gets divide into three part, यानी कि तीन हिस्सों में डिवाइड है, अगेन थ्री साइनस में डिवाइड है। थ्री साइनस क्या क्या है, एक होता है पेरिकार्डियल, दूसरा है पेरीविसरल एंड तीसरा है पेरीन्यूरल साइनस। तो ये तीन साइनस क्या क्या होते हैं Cockroach के अंदर, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर बात करें पेरिकार्डियल साइनस की, तो पेरिकार्डियल साइनस क्या होता है, पीछे की तरफ प्रेजेंट होता है, यानी डॉर्सल साइड प्रेजेंट होता है, काफ़ी ज़्यादा छोटा भी होता है और it consent contains dorsal vessel, यानी कि जो वेसल्स होते हैं जो आपके कैरी uh, करते हैं हेमोलिम्फ को, वो वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। फिर वही अगर पेरीविसरल की बात किया जाए तो पेरीविसरल साइनस जो होता है ये मिडल में प्रेजेंट होते हैं और ये सबसे बड़े होते हैं, ठीक है ना। फर्क समझ में आ रहा है दोस्तों। पेरिकार्डियल क्या था, डॉर्सल में था, पीछे की तरफ छोटे थे, ये पेरीविसरल क्या है, मिडल में है और सबसे बड़े है, लार्जेस्ट है, and it contain fat body. क्या प्रेजेंट रहता है इसके अंदर, फैट बॉडीज जो होते हैं ना नॉर्मली Cockroach के अंदर, वो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। And almost all major visceral organs, जितने भी, अ, मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन जो होते हैं, विसरल ऑर्गन्स जो होते हैं Cockroach के, वो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। एलिमेंट्री कैनाल के भी जो ऑर्गन्स होते हैं वो यहाँ पे पेरीविसरल साइनस में ही प्रेजेंट होते हैं, और साथ में रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी जो होता है वो यहीं पे प्रेजेंट होते हैं जिसमें पेरीविसरल साइनस है। क्लियर है। अब तीसरा जो है पेरीन्यूरल साइनस की अगर बात करें तो ये आगे की तरफ प्रेजेंट होता है, यानी कि वेंट्रल है, छोटा होता है, एंड साथ में it contains the ventral nerve cord. जैसे डॉर्सल में क्या था, डॉर्सल नर्व कॉर्ड प्रेजेंट था, ठीक है ना, वैसे ये वेंट्रल में है तो इसमें क्या रहेंगे, वेंट्रल नर्वस कॉर्ड प्रेजेंट रहेंगे, और ये पूरा कंटिन्यू होते हैं पैर तक, क्योंकि नीचे की तरफ से उनका पैर भी शुरू होता है तो पैर तक कंटिन्यूस होकर चले जाते हैं, ठीक है ना, फैले हुए रहते हैं। और डॉर्सल ब्लड वेसल जो होता है it is present in the pericardial sinus, ठीक है, पेरिकार्डियल साइनस में जो ऊपर का तरफ का, अ, जो वेसल था डॉर्सल ब्लड वेसल, वो वहाँ पे प्रेजेंट है टर्गम के जस्ट बिलो। एंड ये भी जो है it is divided, uh, into posterior heart and the anterior aorta. जैसे मैंने डायग्राम में भी दिखाया था, ऊपर की तरफ का एंटीरियर एरोटा था, वैसे पीछे की तरफ का रहेगा पोस्टेरियर हार्ट। तो ये दो हिस्सों में डिवाइडेड है, पोस्टेरियर हार्ट और एंटीरियर एरोटा। हार्ट की अगर बात करें Cockroach के केस में तो हार्ट लगभग होता है 2.5 सेंटीमीटर लॉन्ग, काफ़ी छोटा होता है, 2.5 सेंटीमीटर मतलब इतना आप समझ सकते हो। तो 2.5 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, नैरो होता है, पतला सा मस्कुलर ट्यूब होता है, और जो कि ओपन होता है एंटीरियरली एंड क्लोज्ड पोस्टेरियरली होता है, यानी कि आगे की तरफ से खुला होता है, पीछे की तरफ से बंद होता है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान में रखना। It starts from ninth abdominal segment. नौवां सेगमेंट जो होता है, जो मैं डायग्राम में आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, तो यहाँ से ऊपर से जब काउंट करते आओगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो ये दिख रहा है ये नौवां सेगमेंट से जो है ना हार्ट का चेंबर चालू होता है। वैसे यहाँ पे हार्ट के चेंबर्स प्रेजेंट होते हैं। तो जैसे मैंने बोला कि it starts from ninth abdominal segment and extend anterior up to the first thoracic segment. तो पहले थोरासिक सेगमेंट से नाइन्थ एब्डोमिनल सेगमेंट तक यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, वो उसका हार्ट प्रेजेंट होता है। और जनरली ये थर्टीन चैम्बर में क्या होता है, डिवाइड होता है। It is divisible into thirteen chambers. दस चैम्बर्स जो होते हैं वो एब्डोमिनल रीजन में होते हैं और तीन जो होते हैं वो थोरेसिक रीजन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और वही ये तो हमारा, अ, जस्ट बेसिक रिप्रेजेंटेशन था आपका कि Cockroach के अंदर कैसा होता है, क्या होता है। लेकिन वही अगर डिटेल में, अ, बात करें, ब्लड जो हमारा मेन ब-, ब्लड कैसे सर्कुलेशन होता है Cockroach में, अगर उसकी बात करें तो यहाँ पे हमारा शुरू होता है that is blood circulation in cockroach. तो ब्लड सर्कुलेट जो होता है Cockroach के बीच में, ये कहाँ होता है, it is between in the sinuses and the heart. Heart और साइनस के बीच में होता है due to the contraction and relaxation of heart and alary muscle. जैसे कि हमारे ह्यूमन बींग्स में हार्ट जो है एक बार कॉन्ट्रैक्ट करता है, एक बार रिलैक्स करता है, तो वो ब्लड को पंप करता है, ब्लड को लेके जाता है ऑर्गन्स के पास, एंड वही फिर ऑर्गन से वापस लेके आता है, और इस प्रकार पंपिंग करता रहता है और हमारा हार्ट बीट भी उसी प्रकार चलता है एंड ब्लड सर्कुलेशन इसी प्रकार चलता है। सेम उसी प्रकार Cockroach में भी क्या होता है, साइनस और हार्ट के बीच में यहाँ पे again continuously contraction and relaxation होता है, ठीक है ना, हार्ट का और एलरी मसल्स का। साथ में यहाँ पे क्या है, एलरी मसल्स है जो कि करवाते हैं, एंड that's why वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन इस वजह से हो पाता है। हार्ट जो होता है वो अल्टरनेटली कॉन्ट्रैक्ट करता है, कभी कॉन्ट्रैक्ट करेगा जिसको सिस्टोल बोलते हैं, फिर बाद में थोड़ा सा रिलैक्स हो जाएगा जिसको डायस्टोल बोलते हैं। तो कंटिन्यूसली सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, ये दो मूवमेंट आपको याद रखना है। सिस्टोलिक मूवमेंट सिस्टोल बोलते हैं, डायस्टोलिक मूवमेंट डायस्टोल बोलते हैं। तो ये दोनों कंटिन्यूसली चलता रहता है और इसी को हम लोग कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन भी कहते हैं। और इसी वजह से वजह से क्या होता है दोस्तों, सर्कुलेशन भी होता है। एंड जैसे ही डायस्टोल खत्म हो जाता है, after diastole there is a third phase, यानी कि तीसरा फेज भी आता है। पहले आया सिस्टोल, दूसरा आया डायस्टोल, फिर एक और फेज आता है डायस्टोल के जस्ट बाद जो कि है तीसरा फेज आपका। और इसमें क्या होता है कि हार्ट साइकिल में ये जो फेज होता है ना, इसको डायस्टेसिस कहा जाता है। और इस केस में क्या होता है, डायस्टेसिस के केस में कि जो हार्ट होता है ना, it remains in the expanded state during the diastasis. पूरे के पूरे स्टेट में थर्ड फेज में यहाँ पे आपका जो हार्ट होता है, यानी कि Cockroach का जो हार्ट होता है वो एक्सपांडेड ही रहता है। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। एंड वही आगे अगर बात करें, ड्यूरिंग डायस्टोल एलरी मसल्स जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, making the dorsal diaphragm flat. जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट होगा, क्योंकि डायस्टोलिक में क्या होता है, एलरी मसल कॉन्ट्रैक्ट जब होते हैं तो उसी के साथ साथ क्या होता है कि जो डोर्सल डायफ्रागम था वो साथ में क्या हो जाता है, फ्लैट हो जाता है। एंड जिसके वजह से ब्लड जो है it pass from the perivisceral to pericardial sinus, जो मैंने आपको ऊपर बताया पेरीविसरल और पेरिकार्डियल साइनस था, तो वहां से जो ब्लड है वो पास होना शुरू होता है through fenestrae and final to the heart through ostia, ठीक है, ऑस्टिया के तो बाद में वहाँ पे हार्ट पे पहुंच पाता है। एंड जो आपका सिस्टोल था, सिस्टोलिक मोमेंट जो था, कॉन्ट्रैक्शन यहाँ पे स्टार्ट होता है सिस्टोल में। एंड कहाँ से स्टार्ट होता है, it starts at the posterior end and end wave of contraction passes anteriorly, मतलब आगे की तरफ से वो पास होता है, एंड जिसके वजह से due to this blood is push away toward the cephalic vessel. तो सिफेलिक वेसल्स जो होता है, जिसको हम लोग डोर्सल एरोटा भी बोलते हैं, वहां तक ब्लड जो है वो पुश होके जाता है एंड ब्लड फॉरवर्ड होता है। एंड यही केस में डिस्टोल में क्या होता है, सिस्टोल में क्या होता है, ऑस्टिया जो है वो क्लोज होता है with the help of walls. वहाँ पे भी वॉल्स लगे होते हैं, जैसे हमारे ह्यूमन बींग्स में होते हैं उसी प्रकार यहाँ पे भी वॉल्स लगे होते हैं जो कि ओपन एंड क्लोज होते रहते हैं according to the demand. And as a result जो सिस्टोल होता है, blood is flushed into the head region, blood जो है एकदम तेजी से हेड रीजन की तरफ जाता है, जिसमें क्या होता है, from where it goes to the perivisceral and perineural sinus, तो वहां से वो पेरीविसरल और पेरीन्यूरल साइनस तक ब्लड जो है वो डिपॉजिट हो जाता है। क्लियर है दोस्तों? तो यही था हमारा ब्लड सर्कुलेशन का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत ही सिंपल सा एंड बहुत ही ईजी एंड साधारण सा टॉपिक था। एक बार बस आपको थोड़ा सा इस चीज़ को देखने की जरूरत है एंड थोड़ा सा लर्न करने की जरूरत है, फिर आपको ईजिली याद हो जाएगा। और ये क्वेश्चन के चांसेस उतने ही होते हैं जितना डाइजेस्टिव सिस्टम मैंने बताया था। डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा सा ज़्यादा और इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी अच्छे से एक बार और स्टडी करना। तो आज का लेक्चर दोस्तों इसी के साथ समाप्त होता है। Thank you so much for watching this video and will study the respiratory system of cockroach in the next lecture. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट लेक्चर में जल्द से जल्द आपका अगला लेक्चर जब आएगा उसमें हम लोग जो बचा हुआ पार्ट है Cockroach का रेस्पिरेटरी सिस्टम कैसा होता है, कैसे वो लोग सांस ले पाते हैं, ऑक्सीजन ले पाते हैं, ये सभी चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियोस अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.